आज हम बनाएंगे प्याज के लच्छेदार टेस्टी चटपटी पराठे कुछ सीक्रेट के साथ जो पराठे को और ज़्यादा टेस्टी बना दे। तो मैं कैसे बनाई हूँ प्याज के पराठे, इसके लिए आपको मेरी वीडियो पूरा देखना होगा। चलिए मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ।
हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हैं। आप सभी को nitu ki laziz recipe में स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे प्याज का लच्छेदार और टेस्टी पराठे। तो आप लोग देखिए कि मैं प्याज के लच्छेदार पराठे कैसे बनाती हूँ। इसके लिए आपको मेरी वीडियो पूरा देखना होगा। चलिए मैं अपना लजीज recipe शुरू करती हूँ।
प्याज के लच्छेदार चटपटी टेस्टी पराठे बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे मैं पाँच छः प्याज ले ली हूँ और इनका मैं छिलका हटा दी हूँ और इनको अच्छी तरीके से मैं धो ली हूँ। तो आज मैं बहुत ही टेस्टी प्याज के पराठे बनाऊँगी, तो उसके साथ मैं कुछ मिलाऊँगी। तो ये यहाँ पे मैं चूरा ले ली हूँ, ये और टेस्टी बना देगा पराठे को। तो यहाँ पे मैं हाफ कप चूरा ली हूँ और इनको पानी में भिगोकर दस मिनट के लिए रख दूँगी, क्योंकि मुझे भिंगा हुआ चूरा की ज़रूरी है। तो इनको मैं दस मिनट के लिए रेस्ट में रख देती हूँ, तब तक ये फूलेगा पानी में। तो इधर मैं आटा को गूँथ लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं दो कप गेहूँ का आटा ली हूँ। आप अपने फैमिली के अनुसार ज़्यादा ले सकते हैं या कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो दो कप मैं आटा ली हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। उसके बाद दो चम्मच रिफाइंड तेल, यहाँ पे आप घी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रिफाइंड डाली हूँ, ज़्यादा नहीं, बस दो चम्मच डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे अजवाइन और कलौंजी मैं डाली हूँ। ये जब आप पराठे बन जाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है जब आप खाएंगे तो। अब इनको मैं अच्छी तरीके से मिला लेती हूँ आटे के साथ मोयम को। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इनको गूँथना है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा दोस्तों, आटा कैसा गूँथना है। तो आप जब भी पराठे बनाते हैं ना तो पराठे का आटा है ना बिल्कुल सॉफ्ट गूँथा जाता है। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल सॉफ्ट आटा गूँथूँगी। तो ये मैं ऑलरेडी सॉफ्ट गूँथी हूँ। अब इनको मैं दस मिनट के लिए रेस्ट में रख देती हूँ, तो ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। जब सॉफ्ट आटा गूँथेंगे ना तो पराठे बिल्कुल नरम नरम बनेंगे। तो उधर वो रेस्ट में है आटा, तो इधर मैं प्याज को काट लेती हूँ। तो ये प्याज का जो साइड का भाग होता है ना, इनको काट कर हटा दीजिएगा। अगर ये रहेगा ना तो फिर आपका प्याज है ना एक दूसरे से अलग नहीं होगा, लच्छी नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से प्याज काट लेती हूँ। तो मैं सारे प्याज काट कर दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं सारा प्याज को काट ली हूँ। और यहाँ पे जो पोहा मैं फूलने दी थी ना, तो ये भी बहुत अच्छी तरीके से फूल गई है। तो कैसा फूलना चाहिए, जब आप हाथ से प्रेस करेंगे ना तो ये बिल्कुल मेस होना चाहिए, बिल्कुल ऐसा ही चूड़ा को फुलाना है। देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे मैं एक बॉल ले ली हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं डालूँगी प्याज, उसके बाद फुला हुआ चूड़ा, भिगोया हुआ चूड़ा को डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पे मैं ड्राई मसाला ऐड करूँगी। तो सबसे पहले मैं डालूँगी काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा नहीं होता, बस सिर्फ कलर लाता है। उसके बाद यहाँ पे मैं डाली हूँ, यहाँ पे डालिएगा गरम मसाला हाफ चम्मच, चाट मसाला चटपटा के लिए। उसके बाद हरा धनिया, अब यहाँ पे मैं मिला देती हूँ। यहाँ पे मैं एक दो और मसाला ऐड करूँगी बाद में, पहले आप मिला लीजिए। और एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, अभी आप नमक बिल्कुल नहीं डालिएगा। अगर आप अभी नमक डालिएगा ना तो पानी छोड़ देगा प्याज, ऐसे ऑलरेडी प्याज में पानी रहता है, इसलिए अभी आप नमक बिल्कुल नहीं डालिएगा। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद हरी मिर्च डाली हूँ, अपने अनुसार है ना डालिएगा, क्योंकि मैं लाल मिर्च डाली भी और हरी मिर्च भी डाली हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा मैं बारीक कटा हुआ अदरक, अब लास्ट में है ना मैं नमक डाल रही हूँ, सबसे लास्ट में। जब आप पराठे बनाने लगेंगे ना तो उसके पहले आप नमक डाल दीजिएगा। अब थोड़ा सा मैं काला नमक भी डाली हूँ, दोनों नमक मैं डाली हूँ। अब हाथ से है ना इनको मिला लेना है अच्छी तरीके से। ये बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। अगर पहले आप नमक डाल देंगे ना तो जब आप पराठे बनाएंगे ना तो ये गीला गीला स्टफिंग हो जाएगा, फिर आपके पराठे बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे। तो ये देखिए हो गया है। अब यहाँ पे मैं आटा को देख लेती हूँ, ये आटा बिल्कुल सॉफ्ट है ना हो गया है। तो अब इनका मैं छोटा छोटा लोई, छोटा भी नहीं ज़्यादा बड़ा भी नहीं और ज़्यादा छोटा भी नहीं, इक्वल साइज में है ना लोई इनका बना लेना है। अब इनके ऊपर है ना सूखा आटा डाल दीजिए। अब इनका है ना हम रोटी बना लेते, जैसे आप डेली रोटी बनाते हैं ना बिल्कुल वैसे ही आपको बेलना है, रो-, बिल्कुल रोटी के आकार में, ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा मोटा। तो इस तरीके से है ना आपको बेल लेना है। अब यहाँ पे तेल लगाना, तो तेल कैसे लगाना है आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। एक कोना है ना छोड़ देना है और तीन कोना में है ना तेल लगाना है, क्योंकि एक कोना जो मैं छोड़ रही हूँ ना तो वहीं पे स्टफिंग को मैं डालूँगी। अगर आप वहाँ पे भी तेल लगाकर स्टफिंग डालिएगा ना तो फिर दिक्कत हो जाएगा, निकलने लगेगा, इसलिए एक कोना को है ना आप छोड़ दीजिएगा, तो वहाँ पे स्टफिंग है ना आपका चिपका रहेगा। तेल डालेंगे ना तो फिर दिक्कत हो जाएगी। और ये किनारे है ना, किनारे पे भी बिल्कुल तेल नहीं लगाना है। अगर किनारे पे तेल लगाएंगे ना तो जब आप पराठा सेकेंगे ना तो ये किनारा का है ना ये हट मतलब सटा नहीं रहेगा, ये उखड़ने लगेगा। तो अब यहाँ पे मैं एक साइड में स्टफिंग को डाल देती हूँ और यहाँ बीच से मैं कट कर देती हूँ। अब ये साइड का जो है ना एक भाग को ऐसे उठाकर चिपका देना है और इसका किनारा को बंद कर देना, अच्छे से बंद कर दीजिएगा। जब पराठा सेकेंगे ना तो कहीं उखड़ ना जाए, इसीलिए ना यहाँ पे तेल बिल्कुल नहीं लगाइएगा और इनको अच्छे से चिपका देना है। फिर एक साइड से उठा के फिर दूसरी साइड है ना इसको डाल देना है। अब एक साइड जो बचा है ना अब इनको है ना उठा के इसके ऊपर डाल देना है। पहले इनका किनारा को है ना इस तरीके से बंद कर दीजिए। अब इसको है ना इसके ऊपर डाल देना है। अब इसके ऊपर भी है ना थोड़ा सा इस तरीके से कर दीजिए। कहीं से भी है ना ओपन नहीं रहना चाहिए। अगर कहीं से भी ओपन रहेगा ना तो फिर आपका है ना अंदर का स्टफिंग निकलने लगेगा। इसीलिए है ना चारों साइड से है ना इसको पैक कर दीजिएगा। अब थोड़ा सा आटा लगा के है ना इनको हल्की बेलन से है ना हाथों से बेल लेना है। ज़्यादा प्रेस नहीं कीजिएगा, नहीं तो अंदर का है ना निकल जाएगा। अब इनके ऊपर घी, रिफाइन जो भी है आप लगा दीजिए और गैस का है ना फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखिएगा, तेज़ कीजिएगा ना पराठे जल जाएगी और कच्ची रहेगी। मीडियम में आप इनको पकाएंगे ना तो ये क्रिस्पी भी बनेगी और कुक भी हो जाएगी अच्छे से। तो ये देखिए एक पराठे बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। तो इसी तरीके से मैं दूसरा भी बना ली हूँ, तो ये दूसरा भी रेडी हो गई है। तो अब मैं सारे पराठे बनाकर आपको दिखाती हूँ और सर्व कर करके भी। तो कैसे मैं बनाई हूँ ना, आप वीडियो को पीछे करके फिर से आप देखकर बनाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं एक प्लेट में सर्व कर ली हूँ ये प्याज के गर्मा गर्म पराठे। उसके साथ यहाँ पे मैं टमाटो सॉस और उसके साथ यहाँ पे मैं ली हूँ नारियल और चने दाल की चटनी। ये प्याज के पराठे के साथ है ना ये नारियल की चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही ज़्यादा। आप धनिया पत्ता का भी चटनी सर्व कर सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगेगी। अब मैं आपको एक खोल कर दिखाती हूँ कि अंदर कितना बढ़िया लग रहा है ना, एक एक प्याज है ना दिख रहा है देखिए। और सच में आप है ना प्याज में चूड़ा डालकर ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा। आप इस तरीके से है ना सॉस या फिर नारियल की चटनी लगाकर पराठे में आप अपने फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको प्याज के पराठे? और सर्दी का मौसम है, आप ब्रेकफास्ट सुबह शाम आपकी जब इच्छा हो ना आप प्याज के पराठे मेरे तरीके से बनाकर ज़रूर खाइएगा। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को Like Share Comment और Subscribe कीजिएगा। और मेरे तरीके से है ना प्याज में चूड़ा डाल के है ना एक बार ज़रूर पराठे बनाकर खाइएगा दोस्तों। I hope कि आप सबको बहुत पसंद आएगी। पसंद आएगी तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो।